टीम इंडिया को इस साल एशिया कप और वर्ल्ड कप जैसे बड़े टूर्नामेंट्स खेलने हैं। ऐसे में अहम रोल हो जाता है सेलेक्टर्स का। chetan sharma का स्टिंग ऑपरेशन में नाम आने के बाद से वो इस्तीफा दे चुके हैं और अब अंतरिम सेलेक्टर के रूप में शिव सुंदर दास अपना कार्यभार संभाल रहे हैं। लेकिन अब एक बड़ी खबर आ रही है कि बीसीसीआई जल्दी ही नए सेलेक्टर का ऐलान कर सकता है। इस समय उत्तर क्षेत्र के सिलेक्शन कमेटी में शामिल किए जाने के लिए एक बड़ा नाम आगे निकल कर आ रहा है, वो है वीरेंद्र सहवाग का। बीसीसीआई के एक अधिकारी ने पीटीआई को बताया है कि प्रशासकों की समिति के कार्यकाल के दौरान वीरेंद्र सहवाग को मुख्य कोच के पद के लिए अप्लाई करने के लिए कहा गया था, लेकिन बाद में अनिल कुंबले कोच बन गए थे और अब नहीं लगता कि वो खुद से आवेदन करेंगे। इसके अलावा उनके जैसे बड़े खिलाड़ियों को उनके कद के अनुरूप वेतन भी देना होगा। अगर सहवाग के अलावा बात करें तो उत्तर क्षेत्र के अन्य दिग्गज या तो चैनल से जुड़े हैं या आईपीएल टीमों से। कुछ की एकेडमी है तो कुछ कॉलम लिखते हैं। गौतम गंभीर, harbhajan singh और युवराज सिंह भी उत्तर क्षेत्र से हैं, लेकिन रिटायरमेंट को 5 साल पूरा होने के नियम पर वो एलिजिबल नहीं है। इसके अलावा भारत के पूर्व स्पिनर मनिंदर सिंह भी 2 बार आवेदन कर चुके हैं। पहली बार उन्हें इंटरव्यू के लिए बुलाया गया था, लेकिन दूसरी बार नहीं। देखिए, जब सेलेक्टर बनने की बात आती है तो एक बहुत बड़ा मुद्दा सामने आता है, वो है सैलरी का। सेलेक्टरों को जो वेतन दिया जाता है, क्या वो इतना है कि बड़े खिलाड़ी भी अप्लाई करें? दरअसल पिछले कुछ सालों से दिलीप वेंगसरकर और के श्रीकांत के बाद कोई भी बड़ा खिलाड़ी सेलेक्टर नहीं बना है। ऐसे में सवाल है कि बड़े खिलाड़ी क्यों जिम्मेदारी लेने से कतराते हैं। इसको लेकर जानकारों का मानना है कि जो सेलेक्टर बनना भी चाहते हैं वो इस पद के लिए वेतन कम होने के कारण नहीं बन पाते। उत्तर क्षेत्र से chetan sharma की जगह बीसीसीआई को अभी तक कोई उपयुक्त नाम नहीं मिला है। भारत के पूर्व सलामी बल्लेबाज शिव सुंदर दास को chetan sharma की जगह अंतरिम अध्यक्ष बनाया गया है, जबकि एस शरत, सुब्रतो बनर्जी और सलील अंकोला चयन समिति में। मौजूदा सेलेक्टर पूर्व, पश्चिम, दक्षिण और सेंट्रल जोन से हैं, जबकि उत्तर की जगह chetan sharma के बाद खाली है। अगर सेलेक्टर्स की सैलरी की बात करें तो चीफ सेलेक्टर को 1 करोड़ रुपए सालाना मिलते हैं, जबकि 4 अन्य सदस्यों को 90 लाख रुपए सालाना दिए जाते हैं। अगर बड़े नामों की बात करें तो वेंगसरकर और श्रीकांत के कार्यकाल के बाद से ही सेलेक्टर्स को वेतन दिया जाना शुरू किया गया था। सिलेक्शन कमेटी में बड़े नामों का ना आना एक बहुत बड़ी वजह कम सैलरी भी रही है, लेकिन फिलहाल इस रेस में जो नाम सबसे आगे चल रहा है वो वीरेंद्र सहवाग का है। क्या आप वीरेंद्र सहवाग को भारत का सेलेक्टर बनते हुए देखना चाहते हैं? कमेंट सेक्शन में आप बता सकते हैं।